हेलो फ्रेंड्स आज किस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे कंप्रेस कर सकते हैं वीडियो को 5-10 टाइम्स बिना जादा किसी कॉलिटी लॉस के बहुत इजली एन फास्ट तो चलते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन की तरफ आप अपना ब्रावजर आपर उपन करिये इंसर्ट करिये अनसर्ट करिये घंप्रेकुक करिये इदिन डाउंलोडेट्ट पर क्लिक करिये यहां से अप्रिक क estoy wolfington टाउंलोड केशन चूज कर सकते हैं then save पर क्लिक करिए, डाउनलोड होने में थोड़ा टाइम लगेगा, अब आप handbrake के setup पर क्लिक करिए, next पर क्लिक करिए, next पर क्लिक करिए, then install पर क्लिक करिए, अब आप finish पर क्लिक करिए, जैसा कि आप देख सकते हैं कि successfully हमारे PC में handbrake install हो चुका है, आप handbrake को open करिए, यहाँ पर आप file drag करके drop कर सकते हैं, या फिर आप file पर क्लिक करिए, यहाँ से आप video file सर्च करिए, जिसे आपको compress करना है, then open पर क्लिक करिए, यहाँ से आप web optimize को select कर लीजिए, अब आप video section में जाईए, frame rate में आप same as source को choose करिए, then constant frame rate को select करिए, आप encoder preset को slow पे set कर दीजिए, then RF value को 23 पे set कर दीजिए, अगर आप RF value को increase करते हैं तो, आपकी file उतनी जादा compress होगी, एंद थोड़ा बहुत quality loss भी होगा, वीडियो में, अगर आपके पास बड़ी वीडियो file है, तो आप RF value को और increase कर सकते हैं, ताकि वो जादा compress हो, आप browse पे click करिए, यहाँ से आप location चूज कर सकते हैं, जहाँ पे आपको अपनी compress file को save करना है, then save पर click करिए, then start encode पर click करिए, इसमें थोड़ा time लगेगा, depending on the file size, then आप handbrake को close कर दीजिए, जैसा कि आप देख सकते हैं, कि हमारे compress video file का size 25MB है, और जो original video है, वो 286MB का है, अब मैं आपको videos को play करके दिखाऊँगा, जिससे कि आपको idea लग जाएगा, कि compress होने के बाद, आपको video quality कैसी मिलेगी, आप कैसे ISO files दाउनलोट कर सकते हैं, all operating systems की, जैसे कि Windows 10, Windows 8, Windows 7, Ubuntu, and Kale Linux, link आपको सबका description में मिल जाएगा, अगर ये video आपको helpful लगी हो, then do like, share and subscribe, and अगर आपको कोई भी doubt हो, then comment below, अगर आपको कोई भी डाउट हो, अगर आपको कोई भी डाउट हो, अगर आपको कोई भी डाउट हो,